हेलो एवरीवन, आज है 21 अक्टूबर और आज के इस वीडियो में हम 21 अक्टूबर से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे। सैटरडे की जो क्लास हुई थी इसमें हमने देखा था कि अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट में जो नई न्याय की देवी की प्रतिमा का अनावरण किया गया है, इसमें दो चेंजेस किए गए हैं। पहला तो ये कि आंखों पर लगी जो काली पट्टी थी इसे हटाया गया है और तलवार की जगह संविधान की किताब को पकड़ाया गया है। देश के 51 नंबर के मुख्य न्यायाधीश ये नवंबर महीने में बनने जा रहे हैं जस्टिस संजीव खन्ना। मेरा हो चोंगमू फेस्टिवल की शुरुआत रिसेंटली मणिपुर में हुई है। नायाब सैनी ये दोबारा हरियाणा के मुख्यमंत्री बने हैं। इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2024 का उद्घाटन दिल्ली में किया गया। अभी हाल ही में इंडियन नेवी ने पहला ट्रेंड स्क्वाड्रन ये कहाँ तैनाती पूरी किया है? बहरीन के मनामा में। एचडीएफसी बैंक ने अपनी नई ब्रांच ओपन करी है सिंगापुर में। भारत के पहले स्वसंचालित इंडोर वायु गुणवत्ता मॉनिटर का अनावरण किया गया है जिसका नाम पवन चित्रा है। भारत ने recently one belt one road परियोजना में शामिल होने से इनकार किया, ये पहल थी चाइना की। और अभी हाल ही में बैंगलोर के केम्पगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से ई फ्लाइंग टैक्सी सर्विस की शुरुआत की जाएगी। केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनरों के लिए जो महंगाई भत्ता था ये बढ़ा करके थ्री परसेंट कर दिया गया। ये सभी क्वेश्चंस ऑलरेडी हमने पढ़ रखे हैं। शुरू करते हैं आज का हमारा पहला सवाल। <clears throat> सवाल है इंटरनेशनल सोलर अलायंस यानी कि अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन सभा का जो सातवां सेशन है, सातवां सत्र, ये कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इसका आयोजन किया जाना है राजधानी दिल्ली में। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अभी नवंबर के महीने में तीन से छह नवंबर तक भारत मंडपम दिल्ली में भारत इसकी मेजबानी करेगा, क्योंकि भारत इंटरनेशनल सोलर अलायंस का अध्यक्ष तो है ही, उपाध्यक्ष इसका फ्रांस है। इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पहले भी मैंने आप लोगों को बता रखा है कि ये भारत की इकलौती ऐसी संधि है, एकमात्र ऐसी संधि जिसका हेडक्वार्टर भारत में ही है, गुड़गांव हरियाणा, गुरुग्राम हरियाणा में। अब ये अस्तित्व में आया कैसे था? तो 2015 में जब जलवायु परिवर्तन को लेकर के होने वाली जो बैठक है COP 21, conference of parties, parties का मतलब है कि इसमें सम्मिलित देश, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का ट्वेंटी फर्स्ट एडिशन हुआ था 2015 में फ्रांस की राजधानी पेरिस में। तब भारत और फ्रांस के ही सहयोग से इंटरनेशनल सोलर अलायंस का गठन किया गया। इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी मैं आपको बता दूं कि इसके तहत होना क्या था। ऐसी जितनी भी कंट्रीज जो कि कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच आती है, यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच आने वाले जो देश हैं, आप सभी जानते हैं ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है, मतलब कि जो सूर्य की <clears throat> रोशनी है इस क्षेत्र में डायरेक्ट पड़ती है, तो ऑब्वियस है कि इस क्षेत्र का जो तापमान है, टेम्परेचर है, वो ज़्यादा रहता है। तो ऐसी जितनी भी कंट्रीज जो कि कर्क रेखा मकर रेखा के बीच आती है, उनके बीच में सोलर टेक्नोलॉजी शेयर किए जाने के पर्पज से इंटरनेशनल सोलर अलायंस का गठन किया गया। हालांकि बाद में इसमें संशोधन हुआ और ऐसी कंट्री जो कि कर्क रेखा के बाहर आती है या मकर रेखा के बाहर, उन्हें भी इसमें शामिल कर लिया गया था। ठीक है, अब यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो इस इंटरनेशनल सोलर अलायंस में शामिल होने वाला एक सौ एकवां स्थायी सदस्य देश ये भी हाल ही में अपना पड़ोसी नेपाल ही बना है। अब इसे लेकर के होने वाली जो मीटिंग है दिल्ली में आयोजित की जाएगी। तो अब हम जान लेते हैं दिल्ली से हालिया में बनने वाले करंट अफेयर के फैक्ट। मोबाइल इंडिया कांग्रेस का आयोजन दिल्ली में किया गया। भारत फर्स्ट टाइम 2025 में खो खो वर्ल्ड कप की मेजबानी करेगा, जनवरी के महीने में होस्ट करेगा दिल्ली। अभी हाल ही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने 15 अक्टूबर को राजधानी दिल्ली में अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ विश्व दूरसंचार मानकीकरण असेंबली का उद्घाटन यहीं किया है। दिल्ली की मुख्यमंत्री आम आदमी पार्टी की नेता आतिशी मार्लेना बनी है। दूसरा अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध मीडिया सम्मेलन ये 11 सितंबर को यहीं आयोजित किया गया। अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन का आयोजन यहीं किया गया। दिल्ली में जो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये जीरो कार्बन उत्सर्जन वाला देश का पहला एयरपोर्ट है। भारत जापान के बीच टू प्लस टू वार्ता का आयोजन यहीं किया गया। उन्नीसवां भारत अफ्रीका बिजनेस कॉन्क्लेव यहीं आयोजित किया गया। राष्ट्रीय महिला आयोग ने दिल्ली में डिजिटल शक्ति केंद्र का उद्घाटन किया। और दिल्ली में अभी हाल ही में न्यू ई व्हीकल पॉलिसी 2024 लॉन्च की गई है। अगला सवाल है, 9000 टेस्ट रन बनाने वाले चौथे भारतीय कौन बने हैं? तो ये भी हाल ही में बन गए हैं विराट कोहली। इनसे पहले कौन थे? सचिन तेंदुलकर, राहुल द्रविड़, सुनील गावस्कर। और अभी हाल ही में टेस्ट मैच में न्यूजीलैंड के खिलाफ खेले गए मैच के दूसरी पारी में 102 बॉल पर विराट कोहली ने 70 रन बनाए हैं और इस टेस्ट में उन्होंने 9000 रन पूरे किए हैं। और 9000 रन पूरा करके, मतलब टेस्ट मैच में 9000 रन पूरा करने वाले ये चौथे भारतीय बने। इनसे पहले तीन जो है मैंने नाम बता दिए, सचिन तेंदुलकर, राहुल द्रविड़ और सुनील गावस्कर। कोहली ने न्यूजीलैंड के खिलाफ पहले टेस्ट में 50 रन बनाए, अर्धशतक लगाए। ये उनका क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में 221वें नंबर का क्या था, हाफ सेंचुरी था, 50 से प्लस स्कोर रहा है। और तीनों फॉर्मेट में सबसे ज्यादा 50 प्लस रन बनाने वाले दूसरे क्रिकेटर हैं, क्योंकि इनसे पहले अभी सचिन तेंदुलकर हैं जिन्होंने क्रिकेट के तीनों ही फॉर्मेट में 50 प्लस रन बनाए हैं। <clears throat> यहाँ मैंने एक टर्म का यूज किया है, क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट। तीनों फॉर्मेट का मतलब है टेस्ट क्रिकेट, वनडे और टी ट्वेंटी, यही होते हैं क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट। अगला सवाल है, senior IPS officer Ajay Singh को किस राज्य में डीजीपी का पद दिया गया है? तो ये भी हाल ही में झारखंड में नए डीजीपी बन गए हैं। ये 1989 बैच के आईपीएस ऑफिसर हैं। बात की जाए यदि झारखंड की, जिसकी राजधानी रांची, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, राज्यपाल संतोष गंगवार हो जाएंगे। यहाँ यदि आप करंट से रिलेट करेंगे ना, तो मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की शुरुआत यहीं की गई थी। भारत का सबसे बड़ा हाई कोर्ट यही बन के तैयार हुआ है और यहाँ मुख्य न्यायाधीश एम एस रामचंद्र राव कुछ समय पहले ही बनाए गए हैं। झारखंड दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए पूर्वी भारत का पहला विश्वविद्यालय स्थापित करने जा रहा है और भारत की पहली कोयला गैसीकरण पायलट प्रोजेक्ट ये झारखंड में शुरू होने जा रही है। एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क यदि रिलेट करें तो ये है बेतला नेशनल पार्क, जो कि आपका झारखंड में ही हो जाएगा।
अगला सवाल है, राष्ट्रीय महिला आयोग की नई अध्यक्ष के रूप में किसकी नियुक्ति की गई है? तो अभी हाल ही में जो विजया किशोर रहाटकर है, ये राष्ट्रीय महिला आयोग की नई अध्यक्ष बनी और इन्होंने स्थान लिया है रेखा शर्मा का। वो इस आयोग की नवे क्रम की अध्यक्ष बनने जा रही हैं। इसके पहले ये 2016 से 2021 तक महाराष्ट्र राज्य महिला आयोग की अध्यक्ष रह चुकी हैं। जिनकी मैं बात कर रही हूँ विजया किशोर रहाटकर, ये भाजपा यानी कि भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चा की भी अध्यक्ष रही हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना 1992 में की गई। जयंती पटनायक पहली अध्यक्ष थी राष्ट्रीय महिला आयोग की, अभी नवे क्रम की बन गई हैं विजया किशोर रहाटकर। और अभी मैं दिल्ली के फैक्ट आपको बता ही रही थी, फर्स्ट क्वेश्चन में ध्यान दीजिए क्या बताया है मैंने कि अभी हाल ही में राष्ट्रीय महिला आयोग ने दिल्ली में डिजिटल शक्ति केंद्र का उद्घाटन किया है। तो ये डिजिटल शक्ति केंद्र वाला फैक्ट भी आप इसी से रिलेट कर सकते हैं। <clears throat> गीता गोपीनाथ की यदि बात की जाए तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड में डिप्टी एमडी है ये। एमडी तो क्रिस्टलिना जॉर्जिवा है, डिप्टी एमडी का पद दिया गया है भारत की गीता गोपीनाथ को। और महिला बाल विकास मंत्रालय ये कौन संभाल रही है वर्तमान में? अन्नपूर्णा देवी। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं, आज तारीख है twenty first of October. Twenty first of October से आपकी एप्लीकेशन पर क्लास शुरू होनी है। कौन सा एप्लीकेशन है तो आप सभी को मालूम है, मैंने अपना ऑफिशियल ऐप लॉन्च कर दिया है। देखिए इसमें 5000 डाउनलोड्स के एकदम नज़दीक पहुंच गए हैं, इसे आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फिलहाल के लिए आप लोगों के लिए तीन बैचेस लॉन्च किए गए, जिसमें कि ईयरली करंट अफेयर पूरे साल का टॉपिक वाइज दिया जा रहा है, मंथली कवर कराया जाएगा, ए फोर साइज में पीडीएफ दी जाएगी। और इसके बाद दिसंबर जैसे हम पहुंचेंगे ना, आप लोगों को इसकी complete e book free of cost provide कराई जाएगी, जो टू डबल नाइन का पैक ले रहे हैं। स्टैटिक जीके का कोर्स टू फोर्टी नाइन में है। वर्ल्ड मैप जिसे हम करंट से रिलेट करके और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाने वाले हैं, ये भी हम डिस्कस करेंगे। अब कुछ स्टूडेंट को डाउट होगा कि क्या जैसे मैं मैं केवल वॉइस ओवर दे रही हूँ वैसे ही क्लास होने वाली नहीं। यदि आप ऐप पर आके पढ़ते हैं तो प्रॉपर आपको डिजिटल बोर्ड पर पढ़ाया जाएगा। और इसके अलावा तभी भी आपके डाउट्स हैं तो आप लोगों के लिए आज ही के दिन यानी कि 21 अक्टूबर को इन तीनों ही बैचेस की एक एक क्लासेस डेमो क्लास के रूप में यूट्यूब पर अपलोड कर दी जाएगी, ईयरली करंट अफेयर की, स्टैटिक जीके की और वर्ल्ड मैप की, ताकि आपको ये आइडिया लग जाए कि ऐप पर आपकी किस तरीके से क्लासेस चलने जा रही हैं। ठीक है, चलिए <clears throat> पांचवें नंबर का सवाल ले लेते हैं। हाल ही में वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2024 का रिलीज किया गया है, इसमें भारत को किस स्थान पर रखा गया है? तो भारत इसमें 105वें स्थान पर रहा है। अभी हाल ही में जो कंसर्न वाइल्ड लाइफ और वेल्थ हंगर हेल्प द्वारा संयुक्त रूप से जो रिपोर्ट रिलीज की गई है, इसके अनुसार भारत को 127 देशों में 105वें स्थान पर रखा गया है। 27 पॉइंट 327 सॉरी 323 अंकों के, यानी कि इस स्कोर के साथ भारत को गंभीर भुखमरी वाले देशों की कैटेगरी में रखा गया है। और यदि मैं बात करूँ ना तो भारत इस मामले में अपने पड़ोसियों से भी पीछे है। श्रीलंका यदि आप देखें तो 56 नंबर पर है, नेपाल 68 नंबर पर है, बांग्लादेश बांग्लादेश से भी पीछे है भारत 84 नंबर पर है। यानी कि कुल मिलाकर के भारत के पड़ोसियों की संख्या भूखमरी सूचकांक में भारत से बेहतर बताई गई है। अच्छा, इस क्वेश्चन में ध्यान दीजिए, मैंने ये मेंशन किया है कि भारत कितने स्कोर के साथ 105वें स्थान पर है। मैं स्कोर मेंशन करने लगी हूँ क्योंकि मैंने एक बिहार का पेपर देखा था, लास्ट ईयर का था, जिसमें कि इनोवेशन इंडेक्स था या नीति आयोग का कोई इंडेक्स था जिसमें एग्जैक्ट स्कोर पूछ लिया गया था। मुझे लगता है ये गरीबी सूचकांक था कि बिहार जो है नीति आयोग द्वारा जारी गरीबी सूचकांक में सबसे नीचे है, इसका स्कोर क्या है। तो मुझे लगता है कुछ भी ऐसी चीज़ें नहीं छूटनी चाहिए जो कि आपके एग्जाम में पूछ लिया जाए और आपसे बने ना, तो ये भी मैंने मेंशन कर दिया है। हंगर इंडेक्स फर्स्ट टाइम 2006 में रिलीज किया गया था। ऑप्शन के थ्रू यदि हम देखें तो देखिए कुछ मिलता जुलता फैक्ट मैंने एक स्लाइड में मेंशन कर दिया है, जैसे कि प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में नॉर्वे टॉप पर है, इंडिया 159 में है। रिसेंटली लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स 24 की रिलीज की गई, टॉप पर सिंगापुर को रखा गया, भारत 38 में है। भ्रष्टाचार के मामले में जो देश टॉप पर है ये है सोमालिया, सबसे कम करप्शन होता है डेनमार्क में, इंडिया को नाइन्टी थर्ड प्लेस पर रखा गया। जेंडर गैप रिपोर्ट इस साल का जो आया इसमें 129 पर भारत है, टॉप पर आइसलैंड है। ग्लोबल पीस इंडेक्स में 116 में भारत है, टॉप पर आइसलैंड। और फिर हैप्पीनेस इंडेक्स की यदि बात की जाए तो फिनलैंड दुनिया का सबसे खुशहाल देश है, इंडिया है 126 में। और इनोवेशन इंडेक्स भी रिलीज कर दिया गया है, टॉप पर स्विट्जरलैंड है, इंडिया को 39 प्लेस पर रखा गया है, 2024 का ये अपडेटेड है। अगला सवाल है, सुप्रीम कोर्ट जो कि कहाँ है, राजधानी दिल्ली में, आप सभी को मालूम है, यहाँ भी हाल ही में न्याय की देवी की नई मूर्ति स्थापित की गई। तो सवाल ये है इस मूर्ति के शिल्पकार कौन है? आंसर हो जाएगा Vinod Goswami, option number D. Supreme court में लेडी ऑफ जस्टिस यानी कि न्याय की देवी की नई मूर्ति स्थापित की गई है, जिसमें जो चेंजेस किए गए हैं, आंखों से पट्टी हटा दी गई है जो अब तक कानून के अंधे होने का संकेत देती थी, और वहीं हाथ में जो तलवार था उसके जगह संविधान की किताब रख दी गई है। इस नई मूर्ति का उद्देश्य ये संदेश देना है कि देश में कानून अंधा नहीं है और यह सजा का प्रतीक नहीं है। मूर्ति के दाएं हाथ में पहले भी तराजू था और अभी भी तराजू ही है, क्योंकि ये समाज में संतुलन का प्रतीक है। यदि आप अदर ऑप्शन की बात करें तो विमल पटेल, देखिए राजधानी दिल्ली में जो नई संसद भवन बनकर के तैयार हुई है, इसके डिजाइनर विमल पटेल ही हो जाएंगे। इसके अलावा जो काशी विश्वनाथ कॉरिडोर है, वाराणसी का कॉरिडोर, ये भी डिजाइन किया गया है विमल पटेल के द्वारा। स्टेच्यू ऑफ यूनिटी जो कि दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है, गुजरात के केवड़िया में आप सभी जानते हैं, ये डिजाइन की गई है राम वी सुतार जी के द्वारा। और अरुण योगीराज, तो देखिए भगवान श्री राम की प्रतिमा जो कि अयोध्या में राम मंदिर में स्थापित की गई है, ये डिजाइन की गई है अरुण योगीराज के द्वारा।
अगला सवाल है, दिल्ली कैपिटल्स और प्रिटोरिया कैपिटल्स जैसी टीमों की देखरेख करने वाला जो जेएसडब्ल्यू स्पोर्ट्स है, यानी कि जनरल साउथ वेस्ट स्पोर्ट्स, इसमें क्रिकेट निदेशक के रूप में किसकी नियुक्ति की गई है? तो अभी हाल ही में जो सौरव गांगुली है ये इसमें क्रिकेट निदेशक के रूप में नियुक्त कर दिए गए हैं। सौरव गांगुली से यदि आप रिलेट करेंगे ना तो आप ये भी रिलेट कर सकते हैं कि ये बंधन बैंक के ब्रांड एम्बेसडर है, इसके अलावा बंगाल के ब्रांड एम्बेसडर है। इनकी एक ऑटोबायोग्राफी है, a century is not enough. Other option की यदि मैं बात करूँ ना तो महेला जयवर्धने मुंबई इंडियंस के नए कोच बने हैं, राहुल द्रविड़ राजस्थान रॉयल्स के नए कोच, और दिनेश कार्तिक की यदि बात की जाए तो रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के ये नए मेंटोर और कोच बनाए गए हैं। महर्षि वाल्मीकि जयंती के अवसर पर किस राज्य में सभी आवासीय विश्वविद्यालय आवासीय विद्यालयों के नाम बदल करके महर्षि वाल्मीकि के नाम पर रखा गया है? तो ऐसा परिवर्तन अभी हाल ही में कर्नाटक गवर्नमेंट के द्वारा किया गया है। अभी हाल ही में 17 अक्टूबर को महर्षि वाल्मीकि जयंती मनाई गई, जिस मौके पर मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने सभी अनुसूचित जनजाति आवासीय विद्यालय और रायचूर विश्वविद्यालय का नाम महर्षि वाल्मीकि के नाम पर रखने का फैसला किया है। सिद्धारमैया ने महर्षि वाल्मीकि की शिकारी से विद्वान बनने और रामायण लिखने की यात्रा की सराहना की है। देखिए, ये तो आपके स्टैटिक का पार्ट हुआ कि रामायण किसके द्वारा लिखी गई थी, तो हिंदू धर्म में जो प्रसिद्ध महाकाव्य है रामायण, जिसकी रचना महर्षि वाल्मीकि के द्वारा की गई थी, और महर्षि वाल्मीकि के ही नाम से जो अयोध्या एयरपोर्ट है ना, इसका नाम बदल करके महर्षि वाल्मीकि एयरपोर्ट किया गया था। ये कुछ समय पहले ही किया गया है, है ना, 2024 का ही करंट अफेयर है। अब यहाँ हम बात कर रहे हैं कर्नाटक की राजधानी बैंगलोर है, मुख्यमंत्री सिद्धारमैया, थावरचंद गहलोत राज्यपाल हैं, Ansi Kudremukh Nagarhole Bannerghatta important national park है। कर्नाटक सरकार ने रामनगर जिले का नाम बदला है, बदल करके बैंगलोर दक्षिण किया है। इसी कर्नाटक के हुबली में दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है, जिसकी लंबाई 1507 मीटर है। इसके पहले यूपी में हुआ करता था। प्राइवेट जॉब में 50 से 75% कन्नड़ लोगों को शामिल करने का आदेश यहाँ दिया गया। बैंगलोर में भारत की सबसे बड़ी तेंदुआ सफारी जनता के लिए खोली गई। सतूर यात्रा महोत्सव का आयोजन यहाँ किया गया मैसूर में। और भारत ने स्वदेशी high speed flying wing unmanned aerial vehicle का सफल परीक्षण कर्नाटका में किया गया। नम्मा कंबाला फेस्टिवल जो कि बैल दौड़, माफ कीजिएगा, भैंस दौड़ प्रतियोगिता है, यहीं आयोजित की गई। बैल दौड़ में कहती तब वो तमिलनाडु में जल्लीकट्टू है। ग्लोबल ट्रैफिक इंडेक्स में बैंगलोर को रखा गया है छठवें स्थान पर। और चर्चे में रहा विरूपाक्ष मंदिर, ये कर्नाटक में है। ट्रैफिक इंडेक्स में ओवरऑल टॉप पर लंदन है, याद रखें।
यदि मैं अदर ऑप्शन की बात करूं तो महाराष्ट्र में ध्यान दीजिए एक स्किल यूनिवर्सिटी है जिसका नाम बदल करके मतलब रतन टाटा जी के नाम पर रखा गया है। गुजरात में दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है, मोटेरा स्टेडियम के नाम से आप पहले जानते थे, जिसका नाम बदल करके नरेंद्र मोदी स्टेडियम किया गया है। और यदि बात की जाए मध्य प्रदेश की तो मध्य प्रदेश में तो काफ़ी सारे चेंजेस हुए हैं। जैसे कि आप भोपाल से रिलेट करेंगे ना, भोपाल में रानी कमलापति रेलवे स्टेशन है। रानी कमलापति रेलवे स्टेशन तो बदला गया नाम है, पहले इसे हबीबगंज रेलवे स्टेशन के नाम से जाना जाता था। और यदि रिलेट करेंगे तो मध्य प्रदेश में ही होशंगाबाद है, होशंगाबाद का नाम बदल करके नर्मदापुरम किया गया। महाराष्ट्र में जो अहमदनगर है, अहमदनगर का नाम देवी अहिल्याबाई के नाम पर किया गया है। <clears throat> अगला सवाल है, वैश्विक मानवीय कार्यों के लिए जोहान्सबर्ग में 2024 कॉन्सियंस कंपनी अवार्ड में किसे सम्मानित किया गया? ये क्वेश्चन ऐड करने में मैं थोड़ा लेट हो गई हूँ, तभी भी याद रखें जो प्रसिद्ध आध्यात्मिक नेता हैं मोहन जी, इन्हें साउथ अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में सम्मानित किया गया है। अलेक्जेंडर डन की यदि मैं बात करूं तो सशस्त्र रामानुज अवार्ड इन्होंने जीता है मैथ्स के क्षेत्र में 2024 का। प्रभा वर्मा की यदि बात की जाए तो प्रभा वर्मा ने इस साल का सरस्वती सम्मान अपने नाम किया, 2023 की मैं बात कर रही हूँ। इनकी रचना रौद्र सात्विकम के लिए। और एम कृष्णा की यदि बात की जाए तो 2024 का जो संगीता कलानिधि अवार्ड है ये एम कृष्णा ने ही जीता था। 2023 का यदि पूछा जाता तब आंसर होता बॉम्बे जयश्री। अगला सवाल है, हाल ही में महिला T-20 World Cup 2024 का खिताब किसने जीता है? तो कल के दिन 20 अक्टूबर को आईसीसी T-20 World Cup जो महिलाओं का था ये समाप्त हुआ। फाइनल मुकाबला जो कि खेला गया साउथ अफ्रीका और न्यूजीलैंड के बीच में, जिसमें कि विजेता रही है न्यूजीलैंड, किसे हरा करके? साउथ अफ्रीका को हरा करके। और आप सभी को मालूम है कि इस प्रतियोगिता की मेजबानी कौन कर रहा था? यूएई। पहले इसे होस्ट करने जा रहा था बांग्लादेश, लेकिन बाद में ये यूएई शिफ्ट हो गया था। साउथ अफ्रीका की टीम फाइनल में पहुंची। हालांकि इस साल जून के महीने में जो पुरुषों की टीम थी साउथ अफ्रीका की, ये भी फाइनल में पहुंची थी, लेकिन विजेता भारत रहा था। T-20 World Cup जो जून के महीने में खेला गया पुरुषों का, इसमें भारत विजेता था साउथ अफ्रीका को हरा करके। ऑस्ट्रेलिया की यदि बात की जाए तो इस साल अंडर 19 वर्ल्ड कप जो कि साउथ अफ्रीका ने इसे होस्ट किया था, इसमें विजेता ऑस्ट्रेलिया रहा था। अब देखिए कल की क्लास में ना हम क्या करेंगे कि T-20 World Cup जो महिलाओं का संपन्न हुआ, इससे बनने वाले जितने भी फैक्ट हैं एक स्लाइड में मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगी, ठीक है। फिलहाल हम जान लेते हैं आईसीसी के बारे में। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल 1909 formation year, Dubai UAE headquarter, Greg Barclay अध्यक्ष है। इस साल महिलाओं का एशिया कप जो कि श्रीलंका में आयोजित किया गया, भारत को हरा करके श्रीलंका ही विजेता थी। हाल फिलहाल में हमने देखा है सितंबर महीने के लिए player of the month ICC के द्वारा मेल कैटेगरी में श्रीलंका के कामिंडू मेंडिस को चुना गया है। फीमेल कैटेगरी में इंग्लैंड की टेमी ब्यूमोंट को चुना गया है। Recently ICC hall of fame में शामिल की गई हैं भारतीय क्रिकेटर नीतू डेविड। हालांकि ऐसी पहली महिला, पहली भारतीय महिला क्रिकेटर डायना एल्डूजी थी जिन्हें आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया था। महिलाओं के T20 World Cup और पुरुषों के T20 World Cup के बारे में ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ। मैंने कल आपसे पूछा था संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में सीट देने से किस देश को इनकार किया गया, जिसका आंसर था सऊदी अरब। आज का सवाल है उस्ताद अलाउद्दीन खां महोत्सव का आयोजन मध्य प्रदेश के किस शहर में किया गया है? आंसर इसका जो भी आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.